बंबाज गुड्डू मुसलिम वही बंबाज जिसने उमेश पाल हत्याकांड में दिन दहाडे बंब दागे वही बंबाज जो सड़क पर चलते चलते बंब बना देता है गुड्डू मुसलिम अपने साथ हमेशा एक बैग रखता है और उसी बैग से निकाल कर सीधा बंब दाग देता है कहा जाता है कि गुड्डू मुसलिम इतना शातिर है कि वो बंब बनाने का समान अपने साथ लेकर चलता है और चलते चलते ही बंब बना देता है उमेश पाल हत्याकांट को 9 महीने से ज्यादा का समय हो चुका है लेकिन गुड़ू मुसलिम लगातार फरार है सवाल ये कि आकिरकार पुलस गुड़ू मुसलिम तक पहुच क्यों नहीं पा रही है आकिर बंबाज कहा चिपा है महीनों से गुड़ू मुसलिम कहा रह रहा है किसके साथ है इन तमाम सवालों का जवाब मिलना अभी पाकी है सबसे हैरानी की बात देखिए पिछले दिनों गुड़ू मुसलिम का मेरट से एक वीडियो वारेल हुआ जिसमें वो अतीक अहमत की बहन आईशा नूरी के घर पर नजर आया आईशा नूरी के पती अखलाक से मिला गले लगाया और आरोप ये की अतीक की बहन ने गुड़ू मुसलिम को फरारी के लिए पैसे उसी दिन दिये थे इस वीडियो के वैरल होने के बाद पुलिस ने अतीक अहमत की बहन आईशा के पती अखलाक को तो गिरफतार कर लिया लेकिन गुड़ू मुसलिम तक पुलिस अभी तक नहीं पहुँच पाई आकिस सवाल ये कि गुड़ू मुसलिम पकड़ा क्यों नहीं जा रहा गुड़ू मुसलिम के गिरफतारी क्यों नहीं हो पा रही है गुड़ू मुसलिम तक पहुच पाना इतना मुश्किल क्यों हो रहा है हाला कि शनिवार को प्रियागराज पुलिस ने गुड़ू मुसलिम के मकान पर कुरके की कारवाई की और आप बुल्डोजर की बात की जा रही है पुलिस उसकी तलाज कर रही है लेकिन पुलिस ने अब फिर से गुड्डू मुस्लिम पर जल्द ही योगी सरकार का बुल्डोजर चल सकता है कहा जा रहा है कि गुड्डू मुसलिम के मकान पर जल्द ही बुल्डोजर चल सकता है लेकिन गुड्डू मुसलिम कहा है किसके साथ है और कब तक उसकी गिरफतारी होगी ये किसी को नहीं पता प्रियागराज से आनंद राज के साथ ब्यूरो रिपोर्ट यूपीता